Good morning students, आज हम लोग डिस्कस करेंगे the condition of equilibrium between two system in thermal contact, the beta parameter. मतलब कि अगर हमारे पास दो सिस्टम हैं, दो इंडिपेंडेंट सिस्टम हैं और वो एक दूसरे के साथ थर्मल कांटेक्ट में हैं, तो उनके बीच में अगर इक्विलिब्रियम सेटअप होता है तो इक्विलिब्रियम की क्या कंडीशन होगी, या फिर जो इक्विलिब्रियम की कंडीशन है वो किस पे डिपेंडेंट होगी, एक beta parameter पे डिपेंडेंट होगी। तो किस तरह वो beta parameter पे डिपेंडेंट होगी। तो सबसे पहले मानते हैं कि हमारे पास दो सिस्टम है और दो सिस्टम किस तरह से हैं कि उन सिस्टम्स के बीच में हीट का एक्सचेंज हो सकता है, ठीक है। दोनों किसमें है, थर्मल कॉन्टैक्ट में है। तो अगर हमारे पास एक सिस्टम ए है और दूसरा सिस्टम बी है and both system are in thermal contact with each other, तो हम अगर मान लें कि ए सिस्टम ए का वॉल्यूम we है और सिस्टम बी का वॉल्यूम आपका we dash है, तो टोटल एनर्जी अगर हम मान लें सिस्टम की कि दो सिस्टम है आपके पास, सपोज दो चैम्बर्स में आपने क्या कर दी, गैस भर दी, ठीक है। एक चैम्बर का नाम रख दिया आपने ए, दूसरे चैम्बर का नाम रख दिया आपने बी। चैम्बर ए का वॉल्यूम आपके पास वी है, चैम्बर बी का वॉल्यूम आपके पास we dash है, ठीक है। तो टोटल जो सिस्टम बना इन दोनों चैम्बर्स को मिला के, उस टोटल सिस्टम की अगर हम मान लें कि एनर्जी ई टी है, ठीक है, ई टोटल एनर्जी उनकी ई टी है, और हम मान के चलें कि जो ना तो बाहर से कोई एनर्जी का ट्रांसफ़र अंदर हो रहा है और ना अंदर से सिस्टम के अंदर से एनर्जी बाहर निकल रही है, मतलब वो दो सिस्टम है, जो सिस्टम ए और सिस्टम बी, उनके बीच में तो एनर्जी का ट्रांसफ़र हो रहा है, लेकिन बाहर से ना तो एनर्जी सिस्टम जो टोटल इन दोनों को मिला के जो कंपोजिट सिस्टम बना, सिस्टम ए और सिस्टम बी को मिला के जो कंप्लीट सिस्टम बना, वो कंप्लीट सिस्टम थर्मली इंसुलेटेड है कि उसके अंदर बाहर से एनवायरनमेंट से ना तो कोई एनर्जी जा रही है और ना उस सिस्टम के अंदर से एनवायरनमेंट में कोई एनर्जी आ रही है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया कि अंदर ना तो एनर्जी उसके अंदर जा रही है ना उससे बाहर एनर्जी निकल रही है, मतलब उस सिस्टम की एनर्जी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। हम इसमें ऐसा मतलब एनर्जी कांस्टेंट रहेगी का मतलब क्या हुआ कि जो ई टी है, ई टोटल है, टोटल एनर्जी दोनों सिस्टम्स को मिला के, सिस्टम ए और सिस्टम बी को मिलाकर वो एनर्जी ई टी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। अब हम मान लेते हैं कि जो आपका सिस्टम ए है उसकी एनर्जी ई है और सिस्टम ई बी की एनर्जी क्या है, ई डैश है, ठीक है। तो जो एनर्जी ई और ई डैश मिला के आपकी क्या बनाएँगे, ई टोटल बनाएँगे कि सिस्टम ए की एनर्जी और सिस्टम बी की एनर्जी दोनों मिला के क्या बनेगी आपकी, total energy of the complete system बनेगी, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि जो एनर्जी ई है और एनर्जी ई डैश है, ये दोनों क्या हो सकती हैं, चेंज हो सकती हैं। ई, ई चेंज हो जाएगी, ई कम हो जाएगी तो ई डैश बढ़ जाएगी, ई मान लो बढ़ गई तो ई डैश कम हो जाएगी। तो ये एनर्जी ई और ई डैश क्या है, वेरिएबल है आपके पास, लेकिन टोटल इन दोनों का टोटल क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। मतलब एक कम होगा तो दूसरा बढ़ जाएगा और दूसरा कम होगा तो पहला बढ़ जाएगा, ठीक है। लेकिन इन दोनों का जो टोटल होगा, बाहर से सिस्टम दोनों को मिला के जो सिस्टम बना वो सिस्टम क्या है, थर्मली इंसुलेटेड है। इसका मतलब जो टोटल एनर्जी है इस कंप्लीट सिस्टम की वो क्या है, कांस्टेंट है। तो टोटल एनर्जी पूरे सिस्टम की मिला के आपके पास कांस्टेंट है। तो क्या हो गया कि अगर हम लिखें ई टी किसके इक्वल हो जाएगी, ई प्लस ई डैश के इक्वल हो जाएगी, और यहाँ से ई डैश किसके, ई, ई किसकी एनर्जी है, सिस्टम ए की, और ई डैश किसकी एनर्जी है, सिस्टम बी की। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ई डैश किसके इक्वल आ जाएगी, ई टी माइनस ई के इक्वल आ जाएगी। और ई टी अगर कांस्टेंट है और हम इसको डिफ्रेंशिएट करें विद रिस्पेक्ट टू ई, तो क्या हो जाएगा, curly E T by curly E किसके इक्वल हो जाएगा, curly E by curly T, sorry curly E by curly E plus curly E dash by curly E, ये किसके इक्वल हो जाएगा। अब curly E, E T by curly E, अगर ई टी क्या है, कांस्टेंट है, वो एनर्जी चेंज नहीं हो रही टोटल एनर्जी, तो किसी कांस्टेंट का अगर आप डिफरेंशिएशन करते हो तो वो किसके इक्वल होगा, जीरो के इक्वल होगा। करली ई बाय करली ई किसके इक्वल हो जाएगा, ये हो जाएगा वन के इक्वल, और curly E dash by curly ये बच जाएगा। तो यहाँ से क्या निकल के आ जाएगा, curly E dash by curly E किसके इक्वल हो गया, माइनस वन के, ठीक है, क्योंकि वन दूसरी साइड चले जाएगा वो माइनस बन जाएगा, तो यहाँ से curly E dash by curly E किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस वन के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब जो सिस्टम की प्रोबेबिलिटी है, अब, अब क्या होगा, जैसे आपने दोनों सिस्टम्स को छोड़ दिया, ठीक है, आपने क्या कर दिया, चैम्बर ए, ए का कुछ टेम्परेचर है, चैम्बर बी का कुछ टेम्परेचर है, उनके बीच में आपस में हीट का ट्रांसफ़र हो सकता है, तो आपने क्या कर दिया, उन दोनों सिस्टम को कंबाइन करके छोड़ दिया। हीट का ट्रांसफ़र कब तक होता रहेगा, जब तक कि इक्विलिब्रियम स्टेट ना आ जाए, एक ऐसा स्टेट ना आ जाए कि जिसमें रहने के सिस्टम के चांसेस मैक्सिमम हो, जब तक क्या होता रहेगा, उनके बीच में ट्रांसफ़र होता रहेगा हीट का। जब इक्विलिब्रियम स्टेट आएगा, मतलब अब हम क्या बोलेंगे कि जितनी एनर्जी सिस्टम ए से बी में जाएगी उतनी ही बी से एम आएगी। अब तो मतलब क्या होगा, उस टाइम पे आपके सिस्टम ऐसा लगेगा कि अब ये सिस्टम सैचुरेट हो चुका है, इसके अंदर और हीट का ट्रांसफ़र नहीं होगा। उस सिस्ट-, उस स्टेट को हम क्या बोलेंगे, इक्विलिब्रियम स्टेट बोलेंगे, ठीक है। और प्रोबेबिलिटी किसी भी स्टेट की किस पे डिपेंड करती है कि उस स्टेट के अंदर कितने माइक्रो स्टेट हैं, या कितने माइक्रो स्टेट को हम क्या बोलते हैं, थर्मोडायनामिकल प्रोबेबिलिटी बोलते हैं। कि सिस्टम इस बात की कितनी प्रोबेबिलिटी है कि आपका जो चैम्बर ए, ए है उसकी एनर्जी ई रहे और चैम्बर बी की एनर्जी ई डैश रहे, एक फिक्स वैल्यू की मान लो टोटल एनर्जी सिस्टम की दस जूल है, तो इत, किस, इ, ऐसा होने के कितने चांसेस हैं कि जो आपका सिस्टम ए है उसकी एनर्जी सिक्स रहे और सिस्टम बी की एनर्जी फोर रहे, तो इसके कितने चांसेस हैं, वो किस पे डिपेंड करेगा कि टोटल उस मैक्रो स्टेट के अंदर कितने माइक्रो स्टेट्स हैं, ठीक है।
तो अब हम इसमें मान लेते हैं कि हमारे पास जो हम मान लेते हैं इसमें कि जो हमारे पास सिस्टम ए है उसकी एनर्जी ई है और सिस्टम बी की एनर्जी क्या है, ई डैश है, ठीक है। तो सिस्टम ए के एनर्जी ई में और सिस्टम बी के एनर्जी ई डैश में रहने की कितनी प्रोबेबिलिटी है, तो वो किस पे डिपेंड करेगी, probability is directly proportional to thermodynamical probability. और थर्मोडायनेमिकल प्रोबेबिलिटी क्या होती है, number of microstates in a macrostate, ठीक है। तो अगर हम प्रोबेबिलिटी पीई को लिखें, ये किसके इक्वल हो जाएगी, ये इक्वल हो जाए, ये PE probability of the system A being in energy state in energy E किसके प्रोपोर्शनल होगी, डब्ल्यू ई के, थर्मोडायनेमिकल प्रोबेबिलिटी के। अगर कोई चीज़ किसी के प्रोपोर्शनल है और हमें उसको इक्वल लिखना है तो हम क्या करते हैं, किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पी ई किसके इक्वल हो जाएगा, सी इंटू डब्ल्यू ई, और डब्ल्यू क्या है यहाँ पे, थर्मोडायनेमिकल प्रोबेबिलिटी या फिर total number of microstate in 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 the state when energy of system A is E, और सी क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, ठीक है। ऐसे ही हमारे पास क्या हो जाएगा, पी ई डैश किसके इक्वल हो जाएगा, P E dash is equal to C dash W dash E dash, की जो आपका सिस्टम जब ई डैश स्टेट में होगा सिस्टम बी, तो तब उसकी एनर्जी किसके इक्वल होगी, तो ये हो गया आपके पास P E dash is equal to C dash W dash E dash, ठीक है। W W dash E dash क्या हो गया, थर्मोडायनेमिकल प्रोबेबिलिटी या number of micro state when the energy of system B is E dash. और यहाँ पे हमारे पास ई टोटल किसके इक्वल है, तो टोटल एनर्जी सिस्टम की कितनी है, ई टी है, ठीक है। अगर हम बात करें कि ये तो बात कर ली हमने अलग-अलग प्रोबेबिलिटी की कि हमारे सिस्टम, जो सिस्टम हमारे पास ए था उसकी एनर्जी ई हो, दूसरी बात कर ली कि जो सिस्टम बी था उसकी एनर्जी ई डैश हो, ऐसा होने की प्रोबेबिलिटीज़ क्या-क्या होंगी। अब हम इकट्ठी बात करते हैं कि जो सिस्टम ए था उसकी एनर्जी तो ई हो और उसके साथ में जो सिस्टम बी है उसकी एनर्जी आपके पास ई डैश हो, ऐसा होने की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो मतलब हमारे पास दो अलग-अलग इवेंट्स थे, एक इवेंट में सिस्टम ए की एनर्जी ई, दूसरे इवेंट में सिस्टम बी की एनर्जी ई डैश। अब हम बोल रहे हैं कि दोनों इवेंट साथ में हो, तो कंपोजिट इवेंट साथ में होने की ये, ये चीज़ भी हो और साथ में ये चीज़ भी हो, तो बीच में एंड आ गया दोनों के, तो इसका मतलब क्या होगा, अब कंपोजिट इवेंट की प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि दोनों की प्रोबेबिलिटी को हम मल्टीप्लाई कर दें, जो, अ, मल्टीप्लिकेशन थ्योरम ऑफ प्रोबेबिलिटीज हम लोगों ने जो करी थी, है ना। तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपके पास P E comma E dash किसके इक्वल हो जाएगा, C W E into C W dash E dash की सिस्टम की ऐसा, ऐसी, ऐसे, ऐसा होने की प्रोबेबिलिटी कि जो सिस्टम ए था वो एनर्जी स्टेट ई में हो और जो सिस्टम बी था वो एनर्जी ई डैश रहे उसकी साथ में, तो उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई, C C dash W E W dash E dash. अब हम मान के चल पड़े कि ये जो सिस्टम है हमारा, जो ये एनर्जी स्टेट है P E comma E dash, ये अगर इक्विलिब्रियम स्टेट है, अब इक्विलिब्रियम स्टेट होगा तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, तो इक्विलिब्रियम स्टेट आपका कौन सा स्टेट होता है, जिस स्टेट के होने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम हो, कि जिसके होने के चांसेस मैक्सिमम होंगे, सिस्टम ज़्यादातर टाइम उसी स्टेट में रहेगा जिसके होने के चांसेस मैक्सिमम है। आप एक की प्रोबेबिलिटी तो आपकी वन बाई एट है और एक की प्रोबेबिलिटी आपकी वन बाई टू है, तो सिस्टम कौन से स्टेट में ज़्यादा टाइम रहेगा, जहाँ पे प्रोबेबिलिटी वन बाई टू रहेगी। तो मैक्सिमम जितने भी टोटल स्टेट सिस्टम के अंदर बन रहे हैं उनमें से मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी के स्टेट को हम क्या बोलते हैं, इक्विलिब्रियम स्टेट। तो इक्विलिब्रियम स्टेट हो गया मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी का स्टेट, ठीक है। तो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी का स्टेट होने का मतलब हो गया वो एक कांस्टेंट हो गई, तो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी चेंज नहीं होगी। जो स्टेट, जिस स्टेट की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम आ गई, अब उसकी probability maximum, maximum value change नहीं होगी, इसलिए वो उसको हम क्या लेके चलेंगे, एक कांस्टेंट लेके चलेंगे कि वो प्रोबेबिलिटी आपके पास क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। तो अब ये जो इक्वेशन 1.32 थी, इसको अगर हम क्या कर दें, लोग, लोग ले लें दोनों साइड इसका, तो क्या हो जाएगा, log P E comma E dash. Log क्यों लिया, क्योंकि ये जो मल्टीप्लिकेशन है लोग लेने से एक इसमें कन्वर्ट हो जाएगी, एडिशन में कन्वर्ट हो जाएगी, तो आगे हमें सोल्व करना क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। तो इसलिए हमने दोनों तरफ लोग ले लिया। Log P E E dash comma E comma E dash किसके इक्वल हो जाएगा, log C plus log C dash plus log W E plus log W dash E dash. अगर हम क्या करें, इसको with respect to E differentiate कर दें अब, तो क्या हो जाएगा, curly by curly log P E comma E dash किसके इक्वल हो जाएगा, लॉग सी क्या है, कांस्टेंट है, किसी कांस्टेंट का differentiation zero plus log C dash भी क्या है आपके पास, कांस्टेंट है, किसी कांस्टेंट का differentiation again zero plus curly by curly E log W E plus curly by curly E log W dash E dash, ठीक है। अब यहाँ से आपके पास क्या हो जाएगा, sorry curly by curly E log W dash E dash हो जाएगा। उससे बाद नेक्स्ट स्टेप में आपके पास क्या हो जाएगा, ये जो करली बाय करली ई जो आपके पास था curly by curly E log P E comma E E dash, ये प्रोबेबिलिटी किसकी थी, थर्मोडाइनमिकल स्टेट की प्रोबेबिलिटी थी, और थर्मोडाइनमिकल, सॉरी थर्मोडाइनमिकल नहीं, इक्विलिब्रियम स्टेट की, ये किसकी प्रोबेबिलिटी थी, इक्विलिब्रियम स्टेट की प्रोबेबिलिटी थी। और हमें पता है कि इक्विलिब्रियम स्टेट की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम होती है, और मैक्सिमम होने का मतलब वो एक कांस्टेंट क्वांटिटी है, और किसी कांस्टेंट का अगर आप डिफरेंशिएशन करोगे तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, curly by curly E P E comma E into E dash, ये भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या बच गया आपके पास, curly by curly E log W E. और ये जो था curly by curly log W dash E dash, इसमें हमने क्या करा, W curly by curly E dash से ही मल्टीप्लाई कर दिया और करली ई डैश से ही डिवाइड कर दिया। ऐसा करने से हमारे पास क्या बन गया, curly by curly E dash log W dash E dash किस into curly E dash by curly E. अब ये करली ई डैश से curly E dash cancel out हो जाएगा तो बच क्या जाएगा, करली बाय करली ई बच जाएगा। ऐसा करने से हमें क्या बेनिफिट हुआ कि हमने जो इक्वेशन, ये इक्वेशन वन में निकाला था कि curly by curly E dash by curly किसके इक्वल है, माइनस वन के इक्वल है, तो यहाँ पे curly E dash by curly E की जगह हम क्या पुट कर देंगे, माइनस ए। तो ये इक्वेशन जो आपकी थी ये क्या बन जाएगी आपकी curly by curly E log W E minus curly by curly E dash log W dash E dash, क्योंकि curly E dash by curly E की जगह हमने क्या पुट कर दिया, माइनस पुट कर दिया, माइनस वन पुट कर दिया। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, curly by curly E log W E is equal to curly E dash by log W dash E dash. तो अब यहाँ से हमारे पास क्या हो गया, ये चीज़ निकल के आ गई और इसी को हम क्या बोलेंगे कि हमारे पास कंडीशन निकल के आ गई। अगर हमारे पास दो सिस्टम है और उन दोनों सिस्टम को हम क्या बोल रहे हैं कि वो सिस्टम थर्मल इक्विलिब्रियम में है, कि मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी के स्टेट में वो पहुँच चुके हैं, तो वो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी के स्टेट में या इक्विलिब्रियम स्टेट में कब पहुँचेंगे, जब आपके पास curly E by curly by curly E log W E, मतलब लॉग ऑफ थर्मोडायनेमिकल प्रोबेबिलिटी का डिफरेंशिएशन किसके साथ लें हम, कर विद रिस्पेक्ट टू ई लें, और दूसरी साइड जो आपका दूसरे दूसरे सिस्टम की, सिस्टम बी की जो एनर्जी थी ई डैश, तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, curly by curly E dash log W dash E dash, मतलब curly by curly log W E किसके इक्वल आ जाए, curly by curly E dash log W dash E dash के इक्वल अगर हमारे पास आ जाए तो हम क्या बोलेंगे कि जो सिस्टम है हमारा थर्मल इक्विलिब्रियम में है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, hence according to statistical mechanics the system in thermal contact will be in equilibrium, their function curly by curly E log W are equal. मतलब कितने भी आपके पास, अगर यहाँ पे तो दो थे, अगर आपके पास तीन होंगे तो क्या हो जाए, ये function curly by curly E log W क्या हो जाए, उन दोनों का इक्वल हो जाए, तो तब हम बोलेंगे कि वो सिस्टम किसमें आ चुका है, थर्मल इक्विलिब्रियम में है एक दूसरे के साथ। ठीक है, इसी, इसी फंक्शन को beta parameter एंड इसी एंड इट्स सिग्निफिकेंस, इसमें हम क्या देखेंगे कि जो ये फंक्शन हमारे पास आया curly by curly E log W, इसी को हम क्या बोलते हैं, beta parameter नाम दे दिया। अब curly by curly E log W लिखने की बजाय हम क्या बोलेंगे इसको कि ये beta parameter, इसका नाम दे दिया हमने बीटा। तो बीटा ई किसके इक्वल हो गया, curly by curly log W E के। और जब इसको डिफ्रेंशिएट आप करोगे तो क्या होगा, लॉग डब्ल्यू का one by W curly W by curly E. ऐसे ही हमारे पास अगर ई डैश का लें तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, Curly by curly E dash log W dash E dash, और ये हो जाएगा one by W dash curly W dash by curly E dash. तो फ्रॉम अबव इक्वेशन क्या हो जाएगा आपके पास, जो beta parameter उसकी डायमेंशन क्योंकि क्या है ऊपर क्या हो गया करली डब्लू बाय डब्लू हो गया, तो डब्लू और करली डब्लू, बेसिकली डब्लू क्या है, नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट, मतलब ये नंबर ऑफ माइक्रो डब्लू क्या है, थर्मोडायनामिकल प्रोबेबिलिटी है, और बाय डेफिनेशन क्या होता है, number of micro state in a macro state, मतलब क्या हो गया ये एक नंबर है तो इसकी कोई डायमेंशन नहीं हुई और नंबर से नंबर कट गया आपका, तो जो beta parameter की वो डायमेंशन हुई वो कौन सी डायमेंशन हुई कि जो एनर्जी की डायमेंशन है उसका inverse, one by energy dimension क्या हुई, beta parameter की आपके पास डायमेंशन हुई। और यहाँ से हमने देख लिया कि अगर दो सिस्टम थर्मल इक्विलिब्रियम में है तो उनका beta parameter क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। जब उनका beta parameter इक्वल हो जाएगा तो हम बोलेंगे कि वो दोनों सिस्टम क्या है, थर्मल इक्विलिब्रियम में है। ठीक है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, क्योंकि ऐसा अब हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम जो ये कर ली ये था हमारे पास, इस के की वैल्यू निकालना चाहते हैं, बेसिकली बीटा की वैल्यू निकालना चाह रहे हैं कि बीटा क्या है। ठीक है, अब हमें पता, अब यहाँ से हमने कंडीशन निकाल ली कि अगर दो सिस्टम आपके पास थर्मल इक्विलिब्रियम में है तो उनका beta parameter क्या होगा, सेम होगा। अब हमें पता है कि पहले हम क्या देखते थे कि अगर दो सिस्टम थर्मल इक्विलिब्रियम में हैं तो उनका टेम्परेचर क्या होना चाहिए था, कांस्टेंट होना चाहिए था। कि भाई जो अगर आपने क्या कर दिया, दो थर, जैसे यहाँ पे लेके आए कि हमारे पास दो सिस्टम है, एक सिस्टम ए है और एक सिस्टम बी है, उनको हम थर्मल कांटेक्ट में ले आए। जैसे आपने एक ग्लास में गर्म पानी रख लिया, एक में ठंडा पानी रख लिया, ठीक है, तो एनर्जी का दोनों के बीच में क्या रहेगा, एक चैम्बर ले लिया आपने, उसके दो पार्टी से एक साइड गर्म पानी कर दिया, एक साइड ठंडा पानी रख दिया, तो क्या होगा कि कब तक उनके बीच में हीट का ट्रांसफ़र रहेगा, जब तक कि दोनों, दोनों तरफ के पानी का टेम्परेचर क्या ना हो जाए, कांस्टेंट ना हो जाए। जब दोनों तरफ का टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाएगा उसके बाद कोई भी हीट का ट्रांसफ़र नहीं होगा और हम बोलेंगे this is the equilibrium state. ठीक है, तो यहाँ पे हमने देखा कि beta parameter हम बोल रहे हैं कि इक्विलिब्रियम कब अचीव होगा, जब बीटा हम दोनों तरफ का क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। जनरली हमें पता है कि इक्विलिब्रियम कब आता है, जब दोनों तरफ का टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाए। ठीक है, अब जो आपकी एनर्जी होती है वो एनर्जी किसके प्रोपोर्शनल होती है, टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल होती है। तो थर्मोडाइनेमिक्स जब हम पढ़ रहे थे, जो गैस, गै, गैस की हमने क्या निकाली थी, एनर्जी निकाली थी, वो किसके इक्वल आई थी, अगर वन डायमेंशनल है तो हाफ के टी, के टी या फिर थ्री बाई टू के टी, इस तरह से आ रहा था ना। That means energy is directly proportional to temperature. ठीक है, और एनर्जी किसके इक्वल होगी, किसी कांस्टेंट के से मल्टीप्लाई कर दें टेम्परेचर के, टेम्परेचर को, तो हमारे पास क्या मिल जाएगी, एनर्जी मिल जाएगी। और आपके पास बीटा जो है वो किसके इक्वल है, Beta is inversely proportional to energy, यही था ना हमारे पास जो निकल के आई है इक्वेशन नंबर आपकी 1.35 और 1.36। ये क्या, क्या बोल रही है ये यहाँ पर कि जो आपका बीटा है that is inversely proportional to energy, और हमें पता है energy is directly proportional to temperature. That means हमारे पास क्या हो जाएगा, beta is inversely proportional to temperature. और बीटा को और टेम्परेचर को कनेक्ट करना हो, अगर कोई भी चीज़ किसी के साथ प्रोपोर्शनल है, चाहे वो इन्वर्सली चाहे डायरेक्टली, तो अगर हमें उनको इक्वल करना है तो हम क्या कर देंगे, कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ से क्या आ जाएगा आपके पास, वन बाई बीटा किसके इक्वल हो जाएगा, के टी के इक्वल हो जाएगा, या बात करें बीटा किसके इक्वल हो जाएगा, वन बाई के टी के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब ये के क्या है, के क्या है वो देखना हमें। तो के, के, के क्या आ गया आपके पास, एक पॉजिटिव कांस्टेंट आ गया, ठीक है। और ये निकल के किसके आ, आता है, आगे जो आर्टिकल हम करेंगे उसमें देखेंगे कि जो ये की की वैल्यू है वो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के इक्वल निकल के आती है। तो यहाँ पे हमारे पास बीटा हमने निकाल लिया, वन बाई बीटा किसके इक्वल हो गया, के टी के इक्वल हो गया, ठीक है। नेक्स्ट उसमें हम देखेंगे कि ये के क्या है। अभी, अभी हम वैसे बोल रहे हैं कि this is Boltzmann constant, लेकिन हमने अभी प्रूव नहीं किया इसका कि ये आप हमारे पास क्या है कि बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के इक्वल है, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल जब करेंगे, जब देखेंगे कि ये किसके इक्वल निकल के आएगा, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के इक्वल निकल के आएगा। तो नेक्स्ट is, यहाँ पे हमारे पास हमने क्या डिस्कस कर लिया कि जब दो सिस्टम थर्मल इक्विलिब्रियम में होंगे तो उसकी कंडीशन क्या होगी कि दोनों तरफ का आपके पास क्या हो, बीटा इक्वल हो। बीटा इक्वल होगा तो हम बोलेंगे कि दोनों सिस्टम थर्मल इक्विलिब्रियम में हो। और Beta parameter हमारे पास किसके इक्वल निकल के आया, वन बाई बीटा किसके इक्वल निकल के आया, के टी के इक्वल निकल के आया, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देखेंगे entropy and probability, Boltzmann entropy relation, ठीक है। entropy और प्रोबेबिलिटी में हमारे पास क्या रिलेशन है। अभी तक जब हमने थर्मोडायनेमिकल फिजिक्स पढ़ी तो उसमें हमने क्या पढ़ा कि हम चेंज इन entropy को नोट करते हैं, लेकिन एब्सोल्यूट entropy को हम लोग नोट नहीं कर रहे थे। एब्सोल्यूट entropy हम लोगों ने नोट नहीं करी थी। अब एब्सोल्यूट entropy हम देखेंगे कि entropy की हमने क्या कुछ वैल्यू लिखनी हो तो कैसे लिख सकते हैं। तो पहले तो हम देखते हैं कि entropy और प्रोबेबिलिटी में क्या कोई रिलेशन है। अब हम मान के चल पड़ते हैं, अब आप किसी भी सिस्टम की बात करो, कोई भी आपके पास थर्मोडायनेमिकल सिस्टम है या स्टेटिस्टिकल सिस्टम है, तो उस सिस्टम के अंदर हम बात करते हैं कि जब आपका सिस्टम इक्विलिब्रियम स्टेट में आ जाएगा तो उस टाइम पे उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, मैक्सिमम होगी। और प्रोबेबिलिटी कौन सी, थर्मोडायनेमिकल प्रोबेबिलिटी। थर्मोडायनेमिकल प्रोबेबिलिटी मतलब number of micro states in a macro state, कि ऐसा मैक्रो, मैक्रो स्टेट जिसके अंदर माइक्रो सबसे ज़्यादा माइक्रो स्टेट होंगे उसी स्टेट को हम क्या बोलेंगे कि ये इक्विलिब्रियम स्टेट है और यही मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी का स्टेट है। ये तो हम स्टेटिस्टिकल सिस्टम से डेफिनेशन देते हैं, अगर हम बात करें एक थर्मोडाइनेमिकल सिस्टम की, तो हमने वहाँ पे क्या पढ़ा था, अगर कोई भी नेचुरल प्रोसेस हो रहा है तो उस नेचुरल प्रोसेस के अंदर आपकी entropy क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। तो entropy कोई भी अगर प्रोसेस हो रहा है उसमें entropy क्या है, measure of randomness and disorder of a system. तो जब भी सिस्टम में कोई हलचल होगी, सिस्टम, अब आप दो उनको क्या ले आए, दो, अब जैसे यही एग्जांपल पिछले आर्टिकल वाला लें हम, अगर हम क्या करें दो सिस्टम्स को क्या ले आए, थर्मल कॉन्टैक्ट में ले आए, तो उनके बीच में एनर्जी का ट्रांसफ़र होगा। एनर्जी का ट्रांसफ़र होगा तो क्या होगा, रेंडमनेस बढ़ेगी। तो मतलब ये हम वहाँ भी पढ़ चुके हैं थर्मोडाइनमिक्स में भी, कोई आपके पास नेचुरल प्रोसेस है तो उसमें हमेशा क्या होता है, जो entropy होती है सिस्टम की वो इंक्रीज करती है। और सिस्टम की entropy कब तक इंक्रीज करती रहेगी, जब तक कि सिस्टम सेचुरेट ना हो जाए। और सिस्टम सेचुरेट कहाँ पर जाके होगा कि उसमें हलचल ना रहे। हलचल कब बंद होगी सिस्टम की, जब वो इक्विलिब्रियम में आ जाएगा। तो जब सिस्टम इक्विलिब्रियम में आ जाएगा तो हम बोल सकते हैं कि सिस्टम की entropy मैक्सिमम हो चुकी है, कि वहाँ इक्विलिब्रियम तक तो क्या हो रही है, सिस्टम की entropy बढ़ रही है, वहाँ पे जाके वो सेचुरेट हो गई जहाँ पे इक्विलिब्रियम आपने अचीव कर लिया, तो क्या हो गया आपके पास सिस्टम की entropy वहाँ पे क्या होगी, मैक्सिमम होगी। मतलब अब यहाँ से देखो, जब इक्विलिब्रियम स्टेट आया उस टाइम पे थर्मोडाइनमिकल प्रोबेबिलिटी भी मैक्सिमम हो जाती है, उस टाइम पे entropy भी मैक्सिमम हो जाती है। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि जरूर entropy और थर्मोडाइनमिकल प्रोबेबिलिटी में कोई रिलेशन होगा। जब एक, एक चीज के ऊपर दोनों क्या हो जाती है, मैक्सिमम हो जाती है, तो ये डेफिनेट है कि उन दोनों के बीच में जरूर कोई ना कोई रिलेशन एग्जिस्ट करता होगा। ठीक है, अब क्या हो जाएगा हमारे पास कि जैसे अब हमने दो सिस्टम का एग्जाम्पल पिछले आर्टिकल में लिया था ए और बी का, हम बोल देते हैं कि सिस्टम ए की entropy एस वन और सिस्टम बी की entropy क्या है, एस टू है। और जब हम दोनों सिस्टम को क्या लिया, अब रैंडमनेस तो सिस्टम ए में भी रही होगी कुछ ना कुछ, और सिस्टम बी जब अलग होगा तो उसमें भी रही होगी। और जब हम सिस्टम ए और सिस्टम बी को क्लब कर देंगे तो दोनों की रैंडमनेस क्या हो जाएगी, एडअप हो जाएगी, तो दोनों की रैंडमनेस क्या हो जाएगी, S one plus S two. अगर सिस्टम वन की entropy क्या है एस वन और सिस्टम टू की entropy एस टू है, तो अगर हम दोनों सिस्टम को साथ में ले आए तो टोटल एनर्जी हमारे सिस्टम की कितनी हो जाएगी, S one plus S two, क्योंकि जो entropy है वो एक एडिटिव क्वांटिटी है। ठीक है, ऐसे ही अगर हम बात करें थर्मोडाइनमिकल प्रोबेबिलिटी की कि सिस्टम जो हमारा ए था उस सिस्टम ए की हमारे पास थर्मोडाइनेमिकल प्रोबेबिलिटी W1 है और सिस्टम बी की हमारे पास थर्मोडाइनेमिकल प्रोबेबिलिटी W2 है, और जब हम दोनों सिस्टम को इकट्ठा ले आएँ तो क्या हो जाएगी, पूरे टोटल जो सिस्टम बना उसकी एंट्रो थर्मोडाइनेमिकल प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, W2 two into W one, क्योंकि जो हमारे पास सिस्टम है, जो हमारे पास कंपोजिट सिस्टम बनेगा तो उसकी उसकी थर्मोडाइनेमिकल प्रोबेबिलिटी क्या होगी, W1 into W two, क्योंकि जो आपकी थर्मोडाइनेमिकल प्रोबेबिलिटी है वो एक मल्टीप्लिकेटिव क्वांटिटी है कि जब आप दो सिस्टम को ऐड करोगे तो वो आपस में मल्टीप्लाई होगी, ठीक है। नंबर ऑफ स्टेट आपके इस तरह से मल्टीप्लिकेशन के हिसाब से बढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास आ गया एस किसके इक्वल आ गया, जो आपका कंपोजिट सिस्टम बना उसकी entropy आ गई S one plus S two, और उसकी जो आपकी थर्मोडाइनेमिकल प्रोबेबिलिटी आई वो W one into W two. और हमें पता है एस किसके इक्वल था, एफ डब्ल्यू के इक्वल, हम देख चुके हैं ये रिलेशन, हमने सेटअप कर लिया ना कि दोनों क्या है, दोनों दोनों टाइम पे आपका इक्विलिब्रियम स्टेट होता है तो दोनों चीज़ मैक्सिमम होती है, तो हम मान के चल चुके हैं कि दोनों के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन आपका एग्जिस्ट करता है। तो हमारे पास यहाँ से क्या हो जाएगा, S is equal to F W आ जाएगा, और एफ डब्ल्यू का मतलब F W one into W two, और अगर एस वन की बात करें तो एस वन किसके इक्वल होगा, एफ डब्ल्यू वन की, और एस टू की बात करें तो वो किसके इक्वल होगा, एफ डब्ल्यू टू के। अब जो ये इक्वेशन आई हमारे पास 1.40, 1.41 एंड 1.42, यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं कि F W one W two किसके इक्वल हो जाएगा, क्योंकि एस किसके इक्वल है, एस इक्वेशन 1.39 क्या बोलती है कि एस किसके इक्वल है, S one plus S two के इक्वल है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा एफ, और एस का मतलब क्या हो गया F W one W two, और ये किसके इक्वल हो जाएगी S one plus S two, मतलब F W one plus F W two, ठीक है। ऐसे ही तो यहाँ से आ गया F W one into F W two किसके इक्वल होगी, F W one into F W two. अब क्या करें हम, अगर जो इक्वेशन हमारे पास 1.43 आ गई, इसमें हम क्या करते हैं, इक्वेशन 1.43 को पहले तो डिफ्रेंशिएट करते हैं with respect to W one, और उस टाइम पे मान के चलते हैं कि डब्ल्यू टू आपके पास कांस्टेंट है, और दूसरे टाइम में हम क्या करते हैं, इसको with respect to W two differentiate करेंगे और उस टाइम पे मान के चलेंगे डब्ल्यू वन कॉन्स्टेंट है। तो जब हम मान के चलेंगे कि डब्ल्यू टू कॉन्स्टेंट और इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं with respect to W one, तो लेफ्ट हैंड साइड क्या हो जाएगी आपकी F dash W one into W two, और फिर क्या होगा अंदर जो डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू उसका डिफ्रेंसिएशन होगा, डब्ल्यू टू कॉन्स्टेंट और डब्ल्यू वन का डिफ्रेंसिएशन वन, तो इसलिए डब्ल्यू टू क्या आ जाएगा, बाहर आ जाएगा, तो ये बन गया W two F dash W one W two, और राइट हैंड साइड में क्या हो जाएगा एफ डैश डब्ल्यू वन, और डब्ल्यू टू को कॉन्स्टेंट मान लिया तो एफ डब्ल्यू टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये इक्वेशन आ गई वन पॉइंट फोर फोर। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, इक्वेशन 1.43 को डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to W two, कीपिंग W one constant तो क्या हो जाएगा, डब्लू वन बाहर निकल जाएगा, ये बन जाएगा F dash W one W two, और राइट साइड में क्या हो जाएगा, एफ डब्लू वन कॉन्स्टेंट है तो उसकी जीरो वैल्यू और F W, F dash W two हो जाएगा आपके पास, ठीक है। तो यहाँ से ये आ गई इक्वेशन 1.45। अब हम क्या करें, इक्वेशन 1.44 को इक्वेशन 1.45 से डिवाइड कर दें तो क्या हो जाएगा, F dash W one F dash W two आपस में कट जाएंगे, बच जाएगा W two by W one, और राइट हैंड साइड में F dash W one by F dash W two, और यहाँ से क्या हो जाएगा, F dash W two into F dash W two किसके इक्वल हो जाएगा, W one into F dash W one. और अगर हमारे पास यहाँ पे दो सिस्टम की, सिस्टम ए बी की बजाय हमारे पास के सिस्टम्स हैं, के चैम्बर्स हैं, उन के चैम्बर्स को हमने क्या कर दिया, इकट्ठा रख दिया। अब उन के चैम्बर्स के बीच में आपस में क्या हो रहा है, या एन चैम्बर्स हैं हमारे पास, उन एन चैम्बर्स के बीच में क्या हो रहा है, आपस में एनर्जी का ट्रांसफ़र हो रहा है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, उन एन चैम्बर्स के लिए भी ये इक्वेशन एग्जिस्ट करेगी। मतलब क्या हो जाएगा, W one F dash W one is equal to W two F dash W two is equal to W three F dash W three, जब तक अप टू टू जितने भी आपके पास चैम्बर्स हैं, और इस सब की वैल्यू हमने एक कांस्टेंट मान ली के। अब बहुत सारी चीज़ें एक, एक, दू-, एक दूसरे के इक्वल हैं तो उसको हम एक कांस्टेंट के इक्वल मान लेते हैं जिसका नाम रख दिया के। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, from equation 1.6 F dash W one किसके इक्वल हो जाएगा, K by W one, W one को दूसरी साइड ले गए। ऐसे ही एफ डैश डब्ल्यू टू किसके इक्वल हो जाएगा, के बाई डब्ल्यू टू। ऐसे ही एफ डैश डब्ल्यू थ्री किसके इक्वल हो जाएगा, K plus K by W three. और अब हम क्या कर दें, इनको अलग अलग इंटीग्रेट कर दें, F dash W one equal to K by W one, F dash W two K by W two या F dash W three K by W three को इंटीग्रेट कर दें तो क्या बन जाएगा, किसी, किसी का डिफ्रेंसिएशन अगर उसको हम इंटीग्रेट करते हैं तो वो उस फंक्शन के इक्वल ही आ जाएगा। तो जब एफ डैश डब्ल्यू वन को आप इंटीग्रेट करोगे तो वो एफ डब्ल्यू वन के इक्वल ही आ जाएगा। तो यहाँ से हो जाएगा F W one is equal to, दूसरी साइड में के कॉन्स्टेंट है और one by W one, one by X का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग एक्स, तो ये हो जाएगा लॉग डब्ल्यू वन प्लस, अगर हम आपके पास डेफिनेट इंटीग्रल नहीं है, इनडेफिनेट इंटीग्रल है, मतलब आपकी इंटीग्रेशन की लिमिट्स नहीं दे रखी, तो हमारे पास क्या होता है उस टाइम पे एक कांस्टेंट भी हम ऐड करते हैं, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, तो ये हो जाएगा प्लस सी वन। ऐसे ही F dash F W two किसके इक्वल हो जाएगा, K log W two plus C two. अगर जनरल बात करें हम यहाँ पे, अब डब्लू वन ले लो आप, डब्लू टू ले लो आप, डब्लू थ्री ले लो, तो हम एक जनरल बात करें तो यहाँ से क्या आ जाएगा, W one W W three को हम क्या कर देते हैं, जनरल डब्लू से रिप्लेस कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, F W is equal to K log W plus C, ये रिलेशन आ गया आपके पास। और एफ डब्ल्यू किसके इक्वल था आपका, एफ डब्ल्यू किसके इक्वल था, एस के इक्वल था, तो यहाँ से आ गया आपके पास S is equal to K log W plus C.
क्योंकि एफ डब्ल्यू ये इक्वेशन 1.40 इसमें क्या है, S is equal to F W है। तो यहाँ से क्या आ गया कि entropy किसके इक्वल हो गई, के लॉग डब्ल्यू प्लस सी। मतलब entropy और थर्मोडाइनमिकल प्रोबेबिलिटी में हम लोगों ने रिलेशन सेटअप कर लिया। अब हमारे पास नेक्स्ट काम क्या है कि ये जो सी आ रहा है आपका कांस्टेंट है, इस कांस्टेंट को हमें क्या करना है, इस कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड करनी है। जैसे हम इस कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड कर लेंगे तो हमारा रिलेशन क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो कांस्टेंट की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम क्या मानते हैं कि क्या हो जाएगा हमारे पास, हम मान के चलते हैं कि एब्सोल्यूट ज़ीरो टेम्परेचर पे हम क्या बोलते हैं कि जो थर्ड लॉ ऑफ थर्मोडाइनमिक्स था वो क्या बोलता था कि जब आपका टेम्परेचर एब्सोल्यूट ज़ीरो होता है तो उस टाइम पे entropy क्या हो जाती है, ज़ीरो हो जाती है। उस सिस्टम के अंदर कोई भी रैंडमनेस और डिसऑर्डर नहीं हो, होता, ठीक है। तो अब हम इसमें एक एग्जांपल लेते हैं कि हमारे पास एक पैरामैग्नेटिक साल्ट है और उसको हम क्या करेंगे, जैसे जैसे उसका टेम्परेचर लोअर करते चले जाते हैं तो वो जो मैग्नेटिक स्पिन्स हैं वो एक डायरेक्शन में लाइन होते चले जाते हैं। और जब टेम्परेचर आपका ज़ीरो केल्विन तक पहुंचता है, एब्सोल्यूट ज़ीरो तक पहुंचता है, वो सारे के सारे स्पिन्स क्या हो जाते हैं, एक ही डायरेक्शन में अलाइन हो जाते हैं। तो एक ही डायरेक्शन में अलाइन हो जाते हैं तो उसकी, उसके जो सिस्टम के होने की चांसेस की केवल एक ही चांस बचता है कि सिस्टम के जो स्पिन्स हैं उनकी यही डायरेक्शन रहेगी। तो उसमें नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट कितने हो जाते हैं, केवल एक ही नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट होगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ से कि आपका सिस्टम क्या होगा, एक ही माइक्रोस्टेट बचेगा सिस्टम में। एक ही माइक्रोस्टेट होगा तो मतलब क्या हो जाएगा कि उस सिस्टम की थर्मोडाइनेमिकल प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई, वन हो गई। तो एब्सोल्यूट ज़ीरो पे entropy तो हो गई ज़ीरो और थर्मोडाइनेमिकल प्रोबेबिलिटी हो गई आपकी वन। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एस किसके इक्वल था आपके पास, S, S is equal to K log W plus C का रिलेशन था ना आपका। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपके पास, एस आपका क्या हो गया एब्सोल्यूट ज़ीरो पे ज़ीरो, के आपका कांस्टेंट है, लॉग डब्ल्यू, डब्ल्यू कितना हो गया वन प्लस सी। तो यहाँ से क्या हो जाएगा कि एस की वैल्यू ज़ीरो और लॉग, लॉग वन की वैल्यू कितनी होती है, ज़ीरो हो जाएगी। तो zero is equal to zero plus C हो जाएगा। और यहाँ से क्या निकल के आएगा आपके पास, सी की वैल्यू कितनी निकल के आएगी, ज़ीरो वैल्यू निकल के आएगी, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो गया आपके पास, सी ज़ीरो आ गया। तो रिलेशन क्या बच गया हमारे पास, हमें हमारा काम क्या था, जो रिलेशन 1.47 था इसमें सी की वैल्यू निकालनी है। अब सी की वैल्यू हमने ज़ीरो निकाल ली तो एस किसके इक्वल हो जाएगा, के लॉग डब्ल्यू के इक्वल हो जाएगा। क्योंकि अगर हम कांस्टेंट निकालते हैं ना, कांस्टेंट कैसे निकालते हैं कि आपके पास कोई रिलेशन आ गया, वो सभी वैल्यूज़ के लिए रिलेशन क्या रहेगा, एग्जिस्ट करेगा। तो किसी भी एक वैल्यू को हम लेके चल पड़ते हैं जहाँ पे हमें पता हो सी की जो वैल्यू उस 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 उन वैल्यूज़ के लिए आई तो सभी के लिए सी की वैल्यू, सी तो एक कांस्टेंट है, वही वैल्यू रहेगी। तो हमने एक केस ले लिया कि जब एस ज़ीरो है उस टाइम पे आपका डब्लू वन है, तो उस केस के लिए हमारे पास सी की वैल्यू ज़ीरो आ गई। अब सी तो एक कांस्टेंट है, अलग अलग वैल्यूज़ के लिए वैल्यू तो चेंज हो नहीं रही, तो इसका मतलब सी सी की वैल्यू कितनी रहेगी आपकी, ज़ीरो रहेगी। तो एस किसके इक्वल हो गया, के लॉग डब्ल्यू के इक्वल हो गया, ठीक है। अब ये के क्या है, इस के की हमारे पास वैल्यू क्या है, ठीक है। अब हमें क्या करना है ये देखना है। तो अब इस के के को निकालने के लिए हम क्या कर लेते हैं, अब के हम यहाँ पे नहीं बोल रहे कि, कि ये बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, ठीक है, ये हम निकालेंगे कि ये बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के इक्वल आएगा या नहीं आएगा, ठीक है। तो अब हम मान लेते हैं कि हमारे पास सिस्टम है और सिस्टम जैसे जो चैम्बर ए था उसका वॉल्यूम we one है और चैम्बर बी का वॉल्यूम हम मान लेते हैं कि हमारे पास we to है और जो कंपोजिट सिस्टम का वॉल्यूम होगा वो क्या होगा, V one plus V two होगा, ठीक है। अगर हम माने कि एक मोल हम गैस का लेते हैं और उस एक मोल के अंदर हमारे पास अगर कंटेनर जो we one है और हम मानते हैं कि जो वी जो आपका कंटेनर ए है, क्या मानते हैं हम, when the container of volume V1 and V2 are connected the probability of finding one molecule in first container of volume V1। हम मानते हैं कि जो हमारा एक मॉलिक्यूल होगा गैस का उसके वॉल्यूम V1 में होने की कितनी प्रोबेबिलिटी है, तो क्या कर देंगे V1 को टोटल वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे, V1 divided by V1 plus V2, ठीक है। ऐसे ही अगर हम क्या करें कि जब एज वन, अब हम क्या मान लेते हैं कि एक मॉलिक्यूल की बजाय हमारे पास वन मोल ऑफ गैस है, तो वन मोल ऑफ गैस का मतलब हो गया कि उसमें हमारे पास वॉल्यूम कितना होगा, वन मोल ऑफ गैस में one one mole of gas का वॉल्यूम कितना होता है आपके पास, sorry one mole of gas में कितने पार्टिकल्स होते हैं आपके पास, एन पार्टिकल्स होते हैं एवोगैड्रोज के, एन क्या है आपके पास, एवोगैड्रोज नंबर है। तो अगर हमारे पास क्या है प्रोबेबिलिटी जो पहले V one by V two, V one plus V two एक पार्टिकल के लिए आई थी, अब हमारे एन के एन पार्टिकल वॉल्यूम we one में हो, इसकी प्रोबेबिलिटी थर्मोडाइनमिकल प्रोबेबिलिटी क्या होगी, वो किसके इक्वल होगी, W one is equal to V one by V one plus V two की पावर एन। मतलब हमने क्या कर दिया, ये कंपोजिट इवेंट्स बन गए। तो पहले पहले पार्टिकल की probability V one by V one plus V two, दूसरे पार्टिकल की भी V one by V one plus V two, तीसरे की भी वही, और जब एन पार्टिकल्स इकट्ठे होंगे तो सभी प्रोबेबिलिटी को हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसे ही दूसरा केस हम मानते हैं कि सारे के सारे पार्टिकल आपके जो वन मोल था वो वॉल्यूम we one और V two, V one plus V two में जाए, तो V one plus V two मतलब पूरे दोनों चैम्बर को मिला के जाने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, V one by V, V one plus V two divided by V one plus V two, और एन पार्टिकल है तो पावर एन, तो ये क्या हो जाएगा one raise to power N आ गया, ठीक है। अब उसके बाद हमारे पास जो बोल्ट्जमैन रिलेशन है entropy का कि चेंज इन entropy किसके इक्वल होगी, S two minus S one के, और यहाँ से हमने एस टू और एस वन की वैल्यू निकाल ली, के log एस एस टू तो क्या है के लोग डब्ल्यू टू और एस वन क्या है के लोग डब्ल्यू वन। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, del S is equal to S two minus S one is equal to K log W two minus K log W one, और ये हो जाएगा K log W two by W one. अब हम क्या कर देंगे, इनकी वैल्यूज पुट कर देंगे। डब्ल्यू टू की वैल्यू थी हमारे पास क्या, one raise to power N, और डब्ल्यू वन की वैल्यू हमारे पास है V one by V two की पावर एन, तो वो हमने यहाँ पे पुट कर दी, तो ये बन गया K log E one by V two V one by V one plus V two की पावर एन, ठीक है। और यहाँ से क्या हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा के किसके इक्वल आ गया लोग ई, तो V one by V two वहाँ डिवाइड था, ये ऊपर चला गया तो क्या बन गया V one plus V two divided by V one की पावर एन, और लॉग के साथ अगर पावर है तो वो लॉग के आगे आ जाएगी, तो ये क्या बन जाएगा एन के log E V one plus V two by V one, ठीक है। और ये अब हमारे पास एक थर्मोडाइनेमिकल रिलेशन एग्जिस्ट करता है कि अगर हमारे पास when the change in entropy of the gas changes from one state to another state, first state का वॉल्यूम कितना है we one और सेकंड का अगर V one plus V two है और टेम्परेचर क्या है टी टू, तो डेल एस किसके इक्वल होता है, ये हमने किया था थर्मोडाइनमिक्स जब करी थी रिलेशन। डेल एस किसके इक्वल था C one C V log E T two by T one plus R log E V one plus V two by V one. और अगर हम मान के चलें कि ये हमारा चेंज कैसा आइसोथर्मल है, मतलब जो दोनों चैम्बर्स हैं उससे बाहर ना तो हीट जा रही है और ना हीट आ रही है, तो क्या हो जाएगा T one is equal to T two हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टी वन जब टी टू के इक्वल हो जाएगा तो ये टी वन से टी टू कट गया, लॉग वन बच गया, लॉग वन की वैल्यू क्या होती है ज़ीरो, तो इसलिए रिलेशन किसके इक्वल हो जाएगा del S is equal to R log E V one plus V two by V one. इसको मान लेते हैं इक्वेशन वन पॉइंट फाइव जीरो। अब जब हम वन पॉइंट फोर नाइन और वन पॉइंट फाइव जीरो को कंपेयर करेंगे तो यहाँ से क्या निकल के आ जाएगा log E V one plus V two by V one तो दोनों तरफ सेम है, क्या निकल के आएगा एन के किसके इक्वल निकल के आ जाएगा आर के, और के किसके इक्वल आ जाएगा आर बाई एन। आर क्या है आपके पास गैस कांस्टेंट, ठीक है, और आर को अगर हम एवोगैड्रो से नंबर से डिवाइड कर देते हैं तो वो हमारे पास किसके इक्वल निकल के आता है बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के इक्वल निकल के आता है। तो जो ये हमारे पास इस ये जो हमने निकाला इसमें जो आपके पास ये था कांस्टेंट था S equal to K log omega, जो के कांस्टेंट हमारा निकला, तो यहाँ से हमारे पास प्रूव हो जाता है कि ये कांस्टेंट के किसके इक्वल है बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के इक्वल है, ठीक है। इससे आगे का अगली क्लास में देखेंगे। Thank you.